हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में आप सीखोगे, आप जानोगे कि Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana आखिर में है क्या। ये एक बहुत ही अच्छी स्कीम है उन लोगों के लिए जो कि सीनियर सिटीजन्स हैं और जिनको इनकम के कोई ज़रिए नहीं है। हर किसी के घर आपने देखा होगा कि ओल्ड एज पर्सन तो हो गया, आपके दादा दादी है ना, या पेरेंट्स जो कि अब वो 60 years ऑफ एज है, जो कि 60 साल से ऊपर है। ये न्यू स्कीम हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, प्रधान, जिसका नाम है Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana. अब इस स्कीम के बारे में हम डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले इसके बारे में जानना आपको ज़रूरी है कि ये स्कीम सेंट्रल गवर्नमेंट की है, लेकिन एलआईसी के अंतर्गत है, एलआईसी के अंडर में है। इस स्कीम को Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana को हमारे यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री, वित्त मंत्री ने लॉन्च किया था। इस स्कीम का फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ वो person, male and female person जो कि 60 साल के ऊपर है, वही इसका लाभ उठा सकते हैं। इस स्कीम में under senior citizen will get a guaranteed interest, यानी सीनियर सिटीजन को एक कुछ अमाउंट उनको एक ही बार प्रीमियम पे अदा करना होगा, है ना। एलआईसी, हम जानते हैं कि एलआईसी बीमा पॉलिसी, अ, बेचता है, तो ये एलआईसी ही के अंदर अंतर्गत आएगा, लेकिन ये सेंट्रल गवर्नमेंट इसकी अंडरटेकिंग ज़्यादातर पे रहेगी। तो एक बार प्रीमियम भरना होगा, वो कितना भरना होगा, कितना, अ, मिलेगा वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जो भी प्रीमियम होगा, कम से कम प्रीमियम जो है 1.5 लाख है और ज़्यादा से ज़्यादा 7.5 लाख है। तो उस पर गवर्नमेंट 8% देगी 10 साल के लिए, और उस व्यक्ति को मंथली, क्वार्टरली या वो जैसा उसकी डिमांड के हिसाब से उसे पेंशन देगी। Life Insurance Corporation of India has been given the sole privilege to operate this scheme, है ना। तो मैंने जैसे कि बताया कि life L I C, life insurance corporation जो है ये, ये स्कीम को एल आई सी ऑपरेट करेगी, क्योंकि ये बीमा स्कीम है और इस पर 8% इंटरेस्ट दिया जाएगा, है ना। 8% आज की, आज की, आज की तारीख में 8% कोई नहीं दे रहा है। इवन फिक्स डिपॉजिट पे हमको 6.57% मिल रहा है। तो ये प्रधान Vaya Vandana Yojana में सीनियर सिटीज़न को 8% मिल रहा है। बहुत अच्छी, अ, न्यूज़ है हमारे सीनियर सिटीजन्स के लिए, क्योंकि सेविंग अकाउंट पे भी बैंक्स और रिड्यूस कर दिया है। 4% पहले देती थी सारी बैंक्स, नेशनलाइज बैंक्स, लेकिन अब सिर्फ सा-, अ, साढ़े तीन परसेंट यानी three point four percent, three point five percent ही दे रही है, है ना। तो कम से कम अमाउंट कितना, आप एक सीनियर सिटीज़न है वो कम से कम अमाउंट उसे एक पॉइंट की 60 साल के ऊपर के male and female senior citizen, अ, इस योजना में आ सकते हैं। दूसरा, कम से कम ये प्रीमियम उनको भरना होगा 1.5 लाख, वो 1,50,000 और ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है 7,50,000, है ना। जो 1.5 लाख भरता है उसको मंथली, है ना, 1000 रुपया पेंशन मिलेगी और उस पर 8% इंटरेस्ट भी मिलता रहेगा yearly. Pension minimum 1001 and maximum, अगर कोई व्यक्ति 7.5 लाख प्रीमियम एक बार में पे किया है तो उसे पाँच, पाँच हज़ार रुपये मिलेगा महीने का।
और सबसे अच्छी खबर यह है, अच्छी न्यूज़ ये है कि इस स्कीम में it is exempted from goods and services tax means GST tax and it will offer senior citizen more avenues to earn steady regular income. और ये कि जीएसटी से एग्जेम्प्टेड है, इस पर कोई तरीके किसी भी तरीके का कोई टैक्स नहीं लगेगा। और साथ साथ में ये है कि एक सीनियर सिटीज़न के लिए एक बैठे बैठे एक इनकम का ज़रिया मिल जाएगा। और इस स्कीम को ऐसा नहीं कि एक स्कीम में इंटर होने के बाद एग्जिट नहीं कर सकते हैं। अगर कोई अगर कोई जेन्युइन रीज़न है, है ना, अगर कोई मेडिकल रीज़न है, मेडिकल इलाज के लिए लग रहा है पैसे, तो सीनियर सिटीज़न उसे वापस भी क्लोज भी कर सकते हैं, प्री मैच्योर एग्जिट भी एग्जिट भी कर सकते हैं इस स्कीम से। आ, लेकिन दो परसेंट पेनल्टी कट जाएगी, नाइन्टी एट परसेंट जिन्होंने जितना भी उनका अमाउंट होगा वो वापस मिल जाएगा। ये है कि Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana. अब देखते हैं, इससे पहले ये रेट देख लेते हैं हम कि ये रेट चार्ट है कि Pradhan Mantri Vaya Vandana Vaya Vandana Yojana 2017-19 government pension scheme for senior citizen. सबसे पहला पॉइंट यह है कि ये गवर्नमेंट Pension Scheme है सीनियर सिटीजन्स के लिए। अब जैसे कि किसी ने सपोज किया, कम से कम मैंने कहा था कि डेढ़ लाख यानी एक लाख पचास हज़ार प्रीमियम एक टाइम पे करना है, वन टाइम एक ही टाइम प्रीमियम पे करना है और उनको मंथली सैलरी के रूप में और पेंशन के रूप में, सॉरी पेंशन के रूप में मंथली पेंशन मिलते रहेगी। अगर किसी ने सपोज मंथली अगर डेढ़ लाख रुपए किसी ने डाल दिया एक बार, है ना, तो उसे मिनिमम पेंशन अमाउंट हज़ार रुपये मिलेगा। कब तक के, लेकिन टाइम ड्यूरेशन भी है कि उसके वो साठ साल का उसे सौ सौ सपोज वो नाइन्टी ईयर्स तक जीता जिया, यानी तीस साल तक, तो तीस साल तक उसे नहीं मिलता रहेगा, सिर्फ दस साल तक। यानी कोई सिक्सटी ईयर्स का बंदा, कोई सिक्सटी ईयर्स का पर्सन अगर इंटर होता है इस स्कीम में तो वो दस साल तक यानी कि सत्तर साल तक होगा तो ये स्कीम ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगी, दस साल तक की ही स्कीम रहेगी। इकसठ साल बासठ साल का कोई पर्सन है, सिक्सटी टू ईयर्स का है, तो वो सेवेंटी टू ईयर्स में, बहत्तर साल में उसी इसकी उसकी स्कीम क्लोज हो जाएगी। और अब सपोज देखते हैं कि कोई साढ़े सात लाख प्रीमियम पे किया, मैंने बताया कि अ, अगर किसी ने कम से कम प्रीमियम जो है डेढ़ लाख, डेढ़ लाख को महीने का हज़ार रुपये मिलेगा, उस व्यक्ति को हज़ार रुपये महीना मिलेगा जिन्होंने डेढ़ लाख दिया है, कम से कम डेढ़ लाख है। और जिसने साढ़े सात लाख यानी सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड दिया है तो उसको मंथली फाइव थाउजेंड मिलेंगे एज अ पेंशन, है ना। और सपोज ये दिया हुआ है quarterly one lakh forty nine thousand sixty eight rupees, है ना। तो एक क्वार्टरली मतलब हर तीन महीने पर, तो ज़ाहिर सेम होता है, तो उसे तीन महीने का डायरेक्टली क्वार्टरली मतलब तीन महीने, क्वार्टरली मतलब साल में, साल के बारह महीने के चार पार्ट किए जाए तो तीन तीन महीने का होता है, तो हर तीन महीने पे उसे तीन हज़ार मिलेगा, वही हिसाब बैठता है, है ना। ये सिस्टम करके दिया है। अगर महीने वाइज, क्वार्टरली वाइज और छः महीने में ना लेते हुए डायरेक्टली साल भर में लेता है तो उसे बारह हज़ार मिलेगा, है ना।
यानी कि अगर ईयरली, ये ईयरली एक तरीके से बेहतर है कि अगर वो चाहता है कि अगर कम से कम सिर्फ एक लाख चवालीस हज़ार डालता है, है ना, तो साल भर महीने वाइज ना लेते हुए उसको इस पे फ़ायदा मिलेगा, छः हज़ार रुपये का, छः से साढ़े छः हज़ार रुपये का फ़ायदा मिलेगा। उस पर बारह हज़ार रुपये साल में एक बार उठा ले। अब देखते हैं कि ये new pension scheme government launch Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana P M V V Y है ना। इसके एक बार मैं और रिपीट कर देता हूँ कि आपको ये रिवीजन हो जाएगा। Minimum entry age is sixty years, कम से कम अट्ठावन और उनसाठ साल का भी व्यक्ति इसमें इंटर नहीं हो सकता इस योजना में, ओनली सिक्सटी ईयर्स चाहिए। And policy term is of ten years, कम से उसका जो ड्यूरेशन रहेगा, पीरियड रहेगा इस पॉलिसी का दस साल के लिए रहेगा, है ना। Can be subscribe offline as well as online through L I C. वो एल आई सी की कोई भी करीबी ऑफिस में जाके ऑफलाइन भी कर सकता है, मतलब करीबी ऑफिस में जाके फॉर्म भर के एंट्री कर सकते हैं या ऑनलाइन भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। And provide an assured return of eight percent per annum payable monthly, है ना। गवर्नमेंट इस उस रकम पर एट परसेंट पर एनम साल का आठ परसेंट देगी। ऑन डेथ ऑफ सपोज, हाँ, किसी की ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, हम सभी जानते हैं कि हमारी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं हमारे, है ना, हमको कब जाना पड़े। इवन द डेथ, अगर किसी की डेथ हो जाती है, है ना, तो स्कीम ओपन किया और तीन से चार साल बाद, यानी चौंसठ साल का हुआ या तिरसठ साल का हुआ वो व्यक्ति और दे, दे, उसकी डेथ हो गई, तब उसका अमाउंट क्या होगा, वो सारा का सारा अमाउंट उसे रिफंड हो जाएगा उसके नॉमिनी को और beneficiary, जो भी उसे अप्लाई करते वक्त उसे नॉमिनी डिक्लेयर करना होगा, जैसे हमारे बैंक अकाउंट में हमारे नॉमिनी होती है, इसी तरीके से उस स्कीम के भी नॉमिनी रहेगी, उनको मिल जाएगा ये। And loan up to seventy five percent purchase price allowed after three years, है ना। उस तीन साल के बाद अगर स्कीम में एंट्री करता है तो उसके तीन साल बाद लोन भी उठा सकते हैं। And pension is payable monthly, जैसे कि हमने देखा कि पेंशन मंथली लो, क्वार्टरली लो, हर तीन महीने पे लो या छः महीने पे लो या साल के बारह महीनों बाद लो, यानी एक साल बाद लो। बेहतर रहेगा कि साल बाद ले, एक साल बाद लेंगे तो प्रॉफिट ज़्यादा है। आई होप फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए उन नीडी पर्सन को, ख़ास तौर से उन लोगों को दिखाइए जो कि सिक्सटी और अब वो सिक्सटी ईयर्स ऑफ ओल्ड आपके रिलेटिव्स में जो भी होगा, क्योंकि ये स्कीम बहुत ही अच्छी है, उनको उनकी बुढ़ापे में एक तरह का एक तरह का बहुत अच्छा सहारा है कि उनको उनके अकाउंट में। ऐसे हमारे प्रधानमंत्री का एक बहुत बड़ा स्टेप है कि डिजिटल इंडिया, सारी चीज़ें ऑनलाइन होती जा रही है, डिजिटल होती जा रही है, तो उनके पास भी एक बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है। बैंक अकाउंट रहेगा ये स्कीम के तहत उनके अकाउंट में डायरेक्टली पेंशन्स आते रहेगी, है ना। Okay, thank you for watching this video, have a nice day.